नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के मुद्दे को लेकर एक बार फिर Dileep Kumar ने आह्वान किया है कि 15 नवंबर को सारे प्रथम इंटरस्तरीय अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन करेंगे और ये धरना प्रदर्शन कहाँ होगा और इसे लेकर क्या कुछ कह रहे हैं Dileep Kumar, आप खुद सुनिए।
होगा तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए BSssc के सचिव अध्यक्ष महोदय से हम हाथ जोड़ के विनती कर रहे हैं कि आप एक भी सीट खाली न रहे, इसका आप भरपूर इंतजाम कीजिए और काउंसलिंग में सीट से दो गुना ज़्यादा लोगों को बुलाइए और काउंसलिंग के लिए रैंक लिस्ट जारी कीजिए, सबका मार्क्स जारी कीजिए और जल्द से जल्द काउंसलिंग की तिथि घोषित कीजिए। और तमाम परीक्षार्थियों से, बिहार के समस्त छात्र छात्राओं से हम हाथ जोड़ के विनती कर रहे हैं कि अब नहीं आप लड़िएगा तो कब लड़िएगा। मुझे इस बहाली से कोई मतलब नहीं है, मुझे इस बहाली से व्यक्तिगत रूप से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों के लिए इसलिए लड़ रहा हूं क्योंकि यहाँ अन्याय हो रहा है, शोषण हो रहा है, गलत हो रहा है। साढ़े सात साल से एक बहाली को पूरा नहीं करना ये बहुत बड़ा अपराध है और इसलिए मैं आप लोग के हित के लिए आप लोग के साथ कदम से कदम मिला के लड़ रहा हूँ। लेकिन आप लोग को इस बहाली से नौकरी लेनी है, उसके बावजूद अगर आप घर बैठे रहिएगा तो आपके लिए कल को कोई लड़ने भी, लड़ने भी नहीं आएगा और एक तरह से एक गुलाम मानसिकता की प-, पहचान होगी। आप अपने आप को गुलाम बना दीजिएगा, तो ऐसा मत कीजिए। अन्याय और शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाइए और जो भी बिहार के छात्र छात्रा, हम सभी से अपील कर रही है, मत सोचिए कि ये BSssc वालों का आंदोलन है। कल को दरोगा बहाली में भी धांधली हुई थी, उस समय भी Dileep Kumar आपके लिए खड़ा था। सिपाही बहाली का छः सात महीना के बाद भी रिजल्ट नहीं आ रहा है, उसके लिए भी Dileep Kumar आवाज़ उठा रहा है। तो अब जरूरत है शिक्षक अभ्यर्थियों का। देखिए, शिक्ष-, शिक्षा, शिक्षक बहाली के नाम पे दलाली हो रही है, ज्वाइनिंग लेटर तैयार है, लेटर नहीं दिया जा रहा है। दो दिन पहले ही एक शिक्षक ने आत्महत्या कर लिया। रेलवे में देखिए एनटीपीसी की परीक्षा हो गई, आंदोलन के बाद रिजल्ट नहीं दिया जा रहा है। ग्रुप डी का परीक्षा का तिथि घोषित नहीं हो रहा है। तो हर जगह युवाओं के साथ शोषण हो रहा है। तो अब जरूरत है कि बिहार के समा-, तमा-, समस्त छात्र छात्राओं से हम हाथ जोड़ के विनती करें कि एक प्लेटफॉर्म पे आइए, एक मंच पे आइए और एक साथ आवाज उठाइए। राष्ट्रीय छात्र एकता मंच इसीलिए हम लोगों ने बनाया है। ये राष्ट्रीय छात्र एकता मंच किसी व्यक्ति का संगठन नहीं है, ये बिहार के देश के तमाम छात्र युवाओं का संगठन है कि जहां भी छात्र युवाओं के साथ अन्याय होगा वहां राष्ट्रीय छात्र एकता मंच खड़ा होकर लड़ेगा। और कल पंद्रह नवंबर को आप लोग साढ़े दस से ग्यारह बजे के बीच जरूर आ जाइए, क्योंकि ग्यारह बजे से आंदोलन हम लोग का शुरू होना है। और इस आंदोलन के लिए हम लोगों ने पटना जिला प्रशासन से अनुमति भी ले लिया है, जिसके लिए हम लोगों ने अनुमति ले लिया है। और आप लोग जरूर आइए, आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है, घर मत बैठे रहिए, आप लोग घर मत बैठिए, क्योंकि अभी भी देखिए हमारी कमजोरी है, हमारी ये कमजोरी है कि तिरपन हज़ार से ज़्यादा परीक्षार्थी है। बिहार में पच्चीस लाख स्टूडेंट्स हैं जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं, फिर भी जब आंदोलन होता है तो कितने लोग हमारे साथ आते हैं। तो अपनी अंतरात्मा से पूछिए कि क्या आप अन्याय और शोषण के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं या नहीं लड़ना चाहते हैं। अगर आपकी अंतरात्मा कहे कि अन्याय और शोषण के खिलाफ आपको लड़ना चाहिए तो कल आप पंद्रह नवंबर को जरूर आइए। अगर आपकी अंतरात्मा कहती है कि नहीं, अन्याय और शोषण के खिलाफ मत लड़ो, गुलाम बन जाओ, मानसिक रूप से गुलाम बन जाओ, तो आप घर बैठे रहिए और तमाशा देखिए। हाथ जोड़ के विनती, आप घर बैठ के ही तमाशा देखिए। लेकिन अगर आपकी अंतरात्मा ये कहती है कि नहीं, अन्याय और शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाओ, तो कल जरूर आइए पंद्रह नवंबर को साढ़े दस से ग्यारह के बीच पटना के गर्दनीबाग धरना स्थल पे। अगर आप नहीं आते हैं तो सो समझ लीजिए कल के बाद आप ये मत बोलिएगा कि BSSC या नीतीश सरकार।
तो सुना आपने, Dileep Kumar ने साफ तौर से ये बात कही है कि गर्दनी बाग पटना में 15 नवंबर को धरना प्रदर्शन होगा और सारे अभ्यर्थियों से उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि वो पटना की सड़कों पर उतरें, गर्दनी बाग आएँ और सरकार के और आयोग से ये अपनी मांग है उसे लेकर धरना प्रदर्शन करें। तो बने रहें हमारे साथ, देखते रहें हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक के जरिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करें, साथ ही ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।